हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज है 23 जनवरी 2024 और 23 जनवरी 2024 से chhattisgarh daily current affairs से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन को डिटेल से डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा, तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। तो चलिए आज का हमारा करंट अफेयर सेशन का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अरपा नदी पर 100 साल पुराने अंग्रेजों के ज़माने के पुल का नामकरण राम सेतु रखा गया है, यह छत्तीसगढ़ के किस जिले में है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन थ्री, बिलासपुर जिले में है। चलिए थोड़ा सा इसका क्या है डिटेल से देखते हैं। न्यायधानी की जीवनदायिनी अरपा नदी में अंग्रेजों के ज़माने के बने 100 साल से भी पुराना पुल को अब राम सेतु के नाम से जाना जाएगा। अरपा नदी पर बना यह पुल दशकों से राहगीरों को नदी के आर पार जाने का काम आ रहा है। इस पुल को नगर निगम अर्थात जो बिलासपुर नगर निगम की ओर से राम सेतु का नाम दिया गया है। देखो तो अब ये क्या है, देखिए इसका आप देख सकते हैं, ये है वो राम सेतु पुल, ठीक है। अब इसका क्या है, नया नाम है, किसने रखा है, तो बिलासपुर नगर निगम ने, इसे आप याद रखेंगे। तो चलिए अब यह है बिलासपुर जिला में का जो है अरपा नदी पर स्थित अंग्रेजों जमाने का पुल को क्या है राम सेतु बिलासपुर नगर निगम ने रखा है। तो ये है छत्तीसगढ़ के मैप, और छत्तीसगढ़ के मैप में कहाँ है बिलासपुर जिला, तो देखिए ये है बिलासपुर जिला। बिलासपुर जिला जैसे आपका याद आया तो बिलासपुर जिला का गठन आपको याद होना चाहिए। बिलासपुर जिले का गठन कब हुआ था, तो 1861 में बिलासपुर जिले का गठन हुआ था। बिलासपुर एक संभाग है और यह छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक जिला वाला संभाग है। इस संभाग के अंतर्गत कितने जिले हैं, तो टोटल 8 जिले। बिलासपुर संभाग के अंतर्गत कितने जिले हैं, तो टोटल 8 जिले हैं, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस मैप को देखेंगे तो यहाँ पर है लगरा, ठीक है। यहाँ जो लगरा है यहाँ पर क्या है, ट्रैफिक पार्क है। कहाँ है ट्रैफिक पार्क, कहाँ है, तो लगरा में है। इसके बाद और आप ध्यान से देखेंगे तो ये है हमारा क्या है, बिल्हा, ठीक है। ये जो बिल्हा है यहाँ क्या है, यह छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा विकासखंड है, ठीक है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा विकासखंड कौन है, तो बिल्हा विकासखंड क्या है, छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा विकासखंड है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखेंगे तो ये है हमारा रतनपुर। रतनपुर को क्या है, तालाबों का शहर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रतनपुर को क्या है? तालाबों का शहर बोलते हैं। रतनपुर को किसने बसाया था? तो रतनपुर को एक हज़ार पचास ईस्वी में, ठीक है, एक हज़ार पचास ईस्वी में कलचुरी राजवंश के राजा रत्नदेव प्रथम ने क्या है, रतनपुर शहर की स्थापना किया था। तो इसे भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। बिलासपुर शहर किसके नाम पर है? तो इस, इस क्वेश्चन आता है कि बिलासपुर जो शहर है किसके नाम पर है? तो बिलासाबाई केवटीन के नाम पर क्या है, बिलासपुर शहर का नामकरण हुआ है। इसे भी आप याद रखेंगे। बिलासपुर से अरपा नदी गुजरती है, ठीक है। बिलासपुर किस नदी के किनारे बसा है? तो बिलासपुर आपका अरपा नदी के किनारे बसा है। ये है हमारा अरपा। अरपा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला के पेंड्रा लोरमी के पठार। आप यहाँ देखेंगे ये है पेंड्रा लोरमी की पठार है, यहीं से अरपा नदी का उद्गम यहाँ से होते हुए क्या है, ये जो बिलासपुर को पार करती है, ठीक है। इस तरीके से क्या है, ये अरपा नदी बहती है। अरपा नदी किसकी सहायक नदी है? तो अरपा नदी शिवनाथ नदी की क्या है, सहायक नदी है। तो इसे आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए, जब भी देखो कोई भी क्वेश्चन आता है किसी जिले से संबंधित, तो वहाँ जिले के संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते हैं उनको याद करना है, क्योंकि जैसे आप उसको रिवीजन करेंगे तो आपका माइंड में ज़्यादा समय तक स्टोर रहेंगे हर चीज़। चलिए, यह हमारा अगला क्वेश्चन है। हाल ही में चर्चा में रहा रामायण कालीन स्थल रामाराम किस जिले में है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है हमारा ऑप्शन थ्री, सुकमा जिले में। रामाराम क्या है, एक रामायण कालीन स्थल है और ये कहाँ है? तो ये सुकमा जिले में है। तो चलिए इंपॉर्टेंट चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलिए इसका डिटेल्स भी देखते हैं। बस्तर संभाग के सुकमा जिला मुख्यालय से महज आठ से नौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक गांव है रामाराम, जहां चिटमिटिन अम्मा देवी का मंदिर है, ठीक है। चिटमिटिन अम्मा देवी की प्रति इस क्षेत्र के लोगों की गहरी आस्था है। यही वहाँ वह वजह है कि रामाराम सुकमा जिले के बेहद महत्वपूर्ण धार्मिक स्थल है। लोगों में इस धार्मिक स्थल को लेकर यह भी मान्यता है कि त्रेता युग में, ठीक है, कौन से युग में? त्रेता युग में भगवान राम अपने वनवास वनवास के दौरान दक्षिण की ओर निकले थे, तब प्रभु श्री राम यहाँ पहुँचे थे। उन्होंने यह भूदेवी की आराधना किया था, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। अभी देखो अयोध्या मंदिर का जो उद्घाटन प्राण प्रतिष्ठा जो समारोह हुआ आज, ठीक है, आज मतलब कल, कल 22 तारीख को हुआ था। तो ये क्या है, इसलिए क्या है, जितने भी प्रभु श्री राम के संबंध में जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट है, इन सभी फैक्ट क्या है अभी चर्चा में आ रहा है, तो इसे भी आपको याद रखना है। चलिए ये देखिए यहाँ पर भगवान जी का फोटो है, ठीक है, चलिए रामा राम का है, ठीक है। अब देखो ये जो सुकमा जिले है, ठीक है, तो सुकमा जिले से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बनेगा, उसको भी आप देखने का प्रयास करेंगे। जैसे सुकमा जिले हैं, ठीक है, तो सुकमा जिले में क्या है, साइंस पार्क है, इसे आप याद रखेंगे। सुकमा जिले में क्या है, साइंस पार्क है, याद रखेंगे। और सुकमा जिले के कोंटा तहसील से, ठीक है, सुकमा जिले के कोंटा तहसील से आंध्र प्रदेश के कूनावरम तक, कहाँ तक, आंध्र प्रदेश के कूनावरम तक प्रदेश का एकमात्र, ठीक है, नाव परिवहन की सुविधा क्या है, संचालित है। टोटल कितने किलोमीटर पर, 36 किलोमीटर में। कौन से नदी पर, तो सबरी नदी पर। याद रखेंगे इतने चीज़ों को आपको, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। इस तरीक़ा से क्वेश्चन आते हैं। छत्तीसगढ़ का सबसे दक्षिणी जिला कौन से है, तो सुकमा छत्तीसगढ़ का सबसे दक्षिणी जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। हाल ही में चर्चा में रहा अक्षय वट वृक्ष छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा कौन से है, तो ऑप्शन चार। ऑप्शन चार क्या है, इस क्वेश्चन का सही आंसर है जांजगीर चांपा। अक्षय वट वृक्ष कहाँ है, तो जांजगीर चांपा में है। तो चलिए इसका थोड़ा सा डिटेल्स देखते हैं। जांजगीर चांपा जिले से भगवान श्री राम का बहुत करीब से नाता है। यहाँ प्रभु श्री राम ने वनवास के समय बहुत समय बिताए थे। प्रभु राम ने यहाँ भाई लक्ष्मण के साथ सबरी के जूठे बेर खाए थे। इस प्रकार यह गवाह वह पेड़ है, ठीक है। मतलब कौन से वृक्ष है, तो ये वट वृक्ष है जिसके पत्तों की आकृति दोना के समान है। मान्यता है कि सबरी ने पेड़ के कुछ पत्ते में बेर रख कर खिलाए थे। इस वट वृक्ष का वर्णन तमाम युगों में मिलने के कारण इसको क्या बोलते हैं, अक्षय वट वृक्ष बोलते हैं। तो इसे आप याद रखेंगे, कहाँ पर है, तो जांजगीर चांपा जिले में। जांजगीर चांपा जिला जैसे नाम आया तो वहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, उसको भी आपको याद रखना चाहिए। जैसे जांजगीर चांपा जिले की स्थापना कब हुआ था, तो जांजगीर चांपा जिले की स्थापना हुआ था आपका उन्नीस सौ अंठानवे में, ठीक है। जांजगीर जो शहर है, ठीक है, जांजगीर जो शहर है वो क्या है, छत्तीसगढ़ के। पहले क्या है, जांजगीर शहर जाज्वल्य नगर के नाम से जाना जाता था, जाज्वल्यपुर। तो इसे किसने बसाया था, तो कलचुरी राजवंश के राजा जाज्वल्य देव प्रथम द्वारा क्या है, इसे बसाया गया था।
आप देखेंगे तो ये क्या है, पहले का नक्शा है। जब जांजगीर चांपा जिले का विभाजन नहीं हुआ था तब ये क्या है, पहले का है। तो इसे आप क्या है इस तरीके से, मतलब ये जो एरिया मैं कवर किया हूँ, ठीक है, ये हमारा क्या कौन से है, तो ये शक्ति जिला बन गए हैं। तो इसे आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, अपडेट नहीं हो पाया है। तो हमारा ये वाला जो इलाका है ये क्या है, जांजगीर चांपा वाला है, ठीक है, ये क्या है, जांजगीर चांपा है। तो इसे आप याद रखेंगे। तो देखिए जांजगीर चांपा में कोटमी सोनार है, कहाँ है, तो यह है कोटमी सोनार। कोटमी सोनार किस लिए प्रसिद्ध है, तो सो, हमारा जो कोटमी सोनार है ये यहाँ पर क्या है, क्रोकोडाइल पार्क है, क्रोकोडाइल पार्क है। देखो क्रोकोडाइल पार्क कब बनाया था, तो 2006-7 में बनाया था, ये इम्पोर्टेंट है। चलिए अकलतरा में क्या है, दल्हा पहाड़ है, दल्हा पहाड़ कहाँ है, अकलतरा में है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, इम्पोर्टेंट है। देखो इस तरीका से जो चीज़ है वो आता है, ठीक है। और हमारा जो चांपा शहर है, ठीक है, चांपा शहर किस नदी के किनारे बसा है, तो चांपा शहर हसदो नदी के किनारे बसा है। पीथमपुर किस नदी के किनारे बसा है, तो ये भी हसदो नदी के किनारे बसा है। और ये जांजगीर चांपा में कौन सी स्थल है, तो शिवरी नारायण है। यहाँ पर देखेंगे तो ये है शिवरी नारायण, ये जांजगीर चांपा में है। और यहाँ पर तीन नदी का संगम है। कौन कौन सी नदी का संगम है, तो आपका महानदी, शिवनाथ नदी और जोक नदी। कौन कौन सी नदी, महानदी, शिवनाथ नदी और जोक नदी, तीनों नदी का क्या है, संगम स्थल है। तो इसे आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। हाल ही में दुर्लभ पक्षी चेंजेबल हाक ईगल छत्तीसगढ़ के किस जिले में देखा गया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है हमारा ये खैरागढ़ छुई खदान गंडई जिला में, ठीक है, इस जिला में क्या है, देखा गया है। तो चलिए इसके बारे में डिटेल से देखते हैं। जिले के जंगल हमेशा अपनी जैव विविधताओं और सुंदरताओं को लेकर वन्य प्रेमियों को आकर्षित करते रहे हैं। मतलब खैरागढ़ जिले के बारे में बता रहे हैं। मैकल पर्वत माला के आखिरी छोर पर स्थित ये जंगल हमेशा वन्य प्रेमियों को चौंकाते हैं। ताज़ा मामला ढारा खर्रा रिजर्व फॉरेस्ट का है, जहां चेंजेबल हाक ईगल के सब एडल्ट पक्षी को रिकॉर्ड किया गया है। यह छत्तीसगढ़ के अचानकमार और कांगेर वैली नेशनल पार्क के अलावा ये शिकारी पक्षी अब तक केवल सघन जंगलों में ही दिखाई देते हैं। ऐसे में खैरागढ़ के जंगलों में दिखाई देना पक्षी प्रेमियों को रोमांचित करता है। अविभाजित राजनांदगांव जिले में पहली बार इस पक्षी को रिकॉर्ड किया गया है, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे खैरागढ़ एरिया में है, तो इसे आप याद रखेंगे।
चलिए अब देखो, यह है खैरागढ़ से संबंधित क्वेश्चन है। तो छत्तीसगढ़ के मैप, ये है छत्तीसगढ़ के मैप, और छत्तीसगढ़ के मैप में कहाँ है खैरागढ़ जिला, तो ये है हमारा खैरागढ़ जिला, ठीक है। देखो खैरागढ़ जिला की अभी स्थापना हुआ था 2022 में, ठीक है। राजनांदगांव जिले से विभाजन करके खैरागढ़ जिले को बनाया गया है। तो एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यही बन जाता है, जो खैरागढ़ है किस नदी के किनारे बसा है? तो खैरागढ़ आपका पिपरिया, मुस्का और आमनेर तीनों नदी के संगम में बसा है, ठीक है। आमनेर, मुस्का, पिपरिया तीनों नदी के संगम पर बसा है। खैरागढ़ में है इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय, ठीक है। कहाँ है खैरागढ़ में इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय है। यह एशिया का एकमात्र विश्वविद्यालय है। कब है? एशिया का क्या है? एकमात्र विश्वविद्यालय है, मतलब संगीत विश्वविद्यालय, एकमात्र एशिया का संगीत विश्वविद्यालय है। और यह जो खैरागढ़ में जो संगीत विश्वविद्यालय है यह छत्तीसगढ़ का प्रथम विश्वविद्यालय है। छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय कौन है? तो आपका इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय है। और छत्तीसगढ़ का प्रथम विश्वविद्यालय कौन से है? तो यही है, ठीक है, इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय। खैरागढ़ के राजा थे राजा वीरेंद्र बहादुर सिंह और उनके पत्नी थे पद्मावती। दोनों ने अपनी जो पुत्री था इंदिरा, इंदिरा क्या है, उसके संगीत प्रेमी पुत्री था, तो इन्हीं के नाम पर अपने महल का नाम रख दिया इंदिरा कला एवं संगीत विश्वविद्यालय, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा, शायद तक ये क्या है, क्वालिटी के ठीक नहीं होने की वजह से दिख नहीं रहा होगा, ठीक है। यहाँ है बैताल घाटी, ये जो बैताल रानी घाटी है कहाँ है? तो ये खैरागढ़ छुईखदान गंडई जिला में है, तो इसे आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। गंडई है, देखो ये जो गंडई है यहाँ पर देउर मंदिर है, देउर शिव की मंदिर है, ठीक है। गंडई में क्या है, देउर शिव की मंदिर है। और यह किस प्रकार की मंदिर है? तो यह आपका करचुली कालीन मंदिर है। किस कालीन मंदिर है? कलचुरी कालीन मंदिर है। तो इन्हें भी आप याद रखेंगे। चलिए खैरागढ़ से इंपॉर्टेंट चीज़ों को आपको याद रखेंगे, इतना ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाल ही में चर्चा में रहा छत्तीसगढ़ की पहली छत्तीसगढ़ी नाचा कलाकार कौन है? तो अभी जो चर्चा में रहा छत्तीसगढ़ की पहली महिला छत्तीसगढ़ी नाचा कलाकार कौन है, इसे आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का हमारा सही आंसर है ऑप्शन तीन, चांपाबाई कोठारी। मतलब जो चंपाबाई जो कोठारी है ये क्या है, छत्तीसगढ़ की पहली महिला छत्तीसगढ़ी नाचा कलाकार है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है।
ग्राम लिमतरा की पचहत्तर वर्षीय वयोवृद्ध लोक कलाकार चंपाबाई कोठारी ने अपनी यौन अवस्था में नाच में परी और नचनिया कलाकारों के रूप में शामिल होकर छत्तीसगढ़ की सबसे पहली महिला कलाकार के रूप में प्रवेश की थी। उस समय चंपा बरसन नाम से नाचा पार्टी सहित पूरे पूरे भारत में लोकप्रिय रहा। प्रसिद्ध रंगकर्मी पद्मश्री हबीब तनवीर ने भी चंपाबाई को दिल्ली नाट्य में मंचीय भूमिका निभाने के लिए सहयोग में लिया था। छत्तीसगढ़ी नाचा की पहली महिला कलाकार चंपाबाई कोठारी। तो इसको आपको याद रखना है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आपको इससे किसी भी प्रकार का अगर आपको मदद मिलता है तो आप अधिक से अधिक लोगों तक शेयर ज़रूर करना और लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए, thank you.